हेलो स्टूडेंट, आज के वीडियो में अपन बात करेंगे साइन की दो प्रॉपर्टी के बारे में। जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल साइन की प्रॉपर्टी है मेरे पास sine two A, sine two A. तो साइन टू ए का फॉर्मूला क्या होगा, two sine A cos A. और दूसरा फॉर्मूला होगा साइन टू ए का, साइन टू ए वो क्या होगा, वो मेरे पास होगा two tan A upon one plus tan square A. अब देखो वन बाई वन इन दोनों का अपन प्रूफ करते हैं कि ये प्रॉपर्टी बनी कैसे। तो देखो वीडियो को समझते हैं। देखो क्या था, फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे पास क्या आ गया, मेरे पास आ गया फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे पास आ गया साइन टू ए। तो मेरे को पास है साइन टू ए और साइन टू ए को मैं ऐसा लिख सकता हूँ साइन ए प्लस ए, लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता। और आपको एक चीज़ पता है कि साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है sine A cos B cos A sine B होता ही है मेरे पास फॉर्मूला। अगर मैं ये फॉर्मूला इस पे अप्लाई करूँ तो देखो एंगल ए का काम भी यही कर रहा है और बी का काम भी यही कर रहा है। तो मैं अगर इस पे अप्लाई करूँगा तो देयरफॉर साइन ए, ए का काम मेरा यही कर रहा है, इनटू में कोस बी, बी का काम भी यही कर रहा है, इनटू में कोस ए और साइन बी। अब देखो ए की वैल्यू दो बार रिपीट हो रही है तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ two sine A cos A. और आपकी फर्स्ट प्रॉपर्टी देखो यही थी, तो फर्स्ट प्रॉपर्टी अपन ने कर ली। अब देखो देखते हैं अपन साइन की सेकंड प्रॉपर्टी के बारे में। देखो सेकंड प्रॉपर्टी क्या है साइन की, साइन की जो सेकंड प्रॉपर्टी है वो है sine two A is equal to two tan A upon one plus tan square A. Second property है किसकी अपने पास, साइन की। और अगर मैं ये वाली प्रॉपर्टी के लिए अप्लाई करूंगा तो अभी देखो मेरे पास फर्स्ट से ये रिजल्ट बना था कि साइन टू ए क्या बनाया था अपन ने, उसको अपन ने बनाया था कि टू साइन ए और कॉस ए, यही बनाया था फर्स्ट प्रॉपर्टी से। अब मैं क्या करूँगा, इसके नीचे वन मान लेता हूँ, कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं पड़ेगा। लेकिन आपने एक चीज़ आपको पता है कि वन के लिए मैं ऐसा लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ, साइन स्क्वायर ए और कॉस स्क्वायर ए लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता। तो इस वन की जगह मैंने लिख लिया sine square A plus cos square A, ये किसकी जगह आ गया, वन की जगह। अब मैं क्या करूँगा, इसको न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को कोस स्क्वायर से डिवाइड करवा देता हूँ। तो क्या मिला, two sine A cos A divide by cos square A. ऐसे ही मैं क्या करवाता हूँ, sine square A plus cos square A, इसको भी डिवाइड करवा देता हूँ कोस स्क्वायर ए से। अब देखो मेरे को बेनिफिट क्या मिलेगा भाई, एक कोस से एक कोस की पावर कट गई, साइन अपॉन कोस क्या बन गया, ये बन गया टेन, तो टू टेन ए, ठीक है, अपॉन, देखो अगर मैं साइन को कोस से डिवाइड करवाऊंगा तो टेन मिलेगा नहीं मिलेगा, तो मतलब टेन स्क्वायर ए प्लस का प्लस, कोस से कोस से कराऊंगा तो वन, और यही मेरे पास क्या थी, यही मेरी कौन सी थी, सेकंड प्रॉपर्टी थी जो आपको प्रूफ करनी थी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब HM Classes.